गुद मॉनिंग स्टुडेंट आज हम स्टार्ट करेंगे एक्सरसाइज 1.4 जो किसकी है चेक करो बी जो रेशनल लंबर है वो टर्मिनेटिंग टाइप का है या नॉन टर्मिनेटिंग बट रिपीटिंग टाइप का है तो सबसे पहले हमें पता है जो रेशनल लंबर है उसक तो उसके लिए सबसे पहले जो P by Q का rational number होता है जो denominator होता है हम उस denominator में देखेंगे factor किस type किया हुए है उसके factor करेंगे prime अगर उसमें 2 और 5 आगे तो तो वो किस type का होगा non-terminating का अगर 2 और 5 ना आए तो वो कैसा हो जाएगा non-terminating but repeating type का यहाँ पर जो 2 की power है और 5 की power है यह क् किया कहते है non-negative integer whole number कождения कि रिमेंशन किया क्योंकि 2 की पावर भी 0 ले सकते हैं 5 की पावर भी 0 ले सकते हैं यह कब लेंगे जब उसके अंदर 2 की enhancing 0 और 5 की power 0 कब ली जाएंगी जब उसमें सिर्फ क्या होगा only क्या होगा या तो 2 के factor होँगे या फिर किसके होँगे 5 की अगर 2 के factor है तो उसमें 5 की power 0 लेंगे और अगर 5 के factor है तो only तो उसमें किसकी लेंगे 2 की power 0 Is that clear भई denominator में क्या करने है prime factor वो prime factor और 5 factor नहीं आए तो वो कैसा हो जाएगा non-terminating but repeating जो यह first question है यह first और second दोनों में इलाके मैंने किया हुआ NCIT में first question में हमें यह बताना है जो यह expansion दे रखे हैं P by Q की form दे रखे है यह terminating है यह non-terminating but repeating है अगर terminating है तो क्या करूँ उसका terminating expansion करके दिखाओ ठीक है terminating expansion second question का type है तो यह first और second दोनों question मैंने merge करके एक में बना दिया है अगर वो terminating होगा तो हम उसका terminating expansion करके दिखा देंगे अगर वो terminating नहीं है तो उसका हम expansion करके नहीं दिखा सकते अब देरकर 13 वटे 31 31 के factor होंगे क्या होंगे 5 की power 5 prime factor नहीं यहाँ पर only 5 है तो हम क्या ले सकते है 2 की power 0 तो यह कैसा expansion है हमारे पास terminating क्योंकि terminating क्या कहता है denominator में किसके factor आने चाहिए 5 और 2 के तो is that clear आगे हमने इसको divide करके दिखा दिया क्योंकि terminating है तो divide करके क्या दिखा देंगे इसके factor is that clear similarly second part दे रखा है 17 upon 8 8 के factor क्या होते है 2 की power 3 हमें सभी में क्या करना है denominator के factor अगर numerator से कटता हो denominator तो काट भी सकते हैं नहीं कटता तो हम सीधा क्या लेंगे factor तो बढ़ी 2 की power 3 है मैंने बताया था जब 2 की power 3 हो खाल ली या फिर 5 की power हो कुछ भी तो उसमें दूसरा number क्या ले लेंगे 5 की power 0 या फिर 2 की power 0 यहां पर 2 की power 3 है तो 5 की power क्या ले सकते है 0 तो एक ऐसा expansion वाया दिया terminating क्योंकि इसके denominator के factor किसमें है 2 और 5 में अब इसको डिवाइड करके दिखा दिया terminating expansion next is 64 upon 455 दोनो numerator और denominator नहीं कट रहे तो सीधा हम क्या बनाएंगे इसके factor अब इसके factor में क्या आए है 5, 7, 13 5 तो है लेकिन 2 और factor के आगे 7 और 13 क्यों में क्या नहीं है 2 और 5 5 तो है लेकिन उसके अलावाद 2 और आगे तो ये कैसा हो जाएगा non-terminating but repeating type इसमें हम डिवाइड करके नहीं दिखाएंगे next है इसमें 4th part skip हो गया था वो मैंने नीचे किया हुआ है 5th है 29 upon 343 343 के जो factor है वो क्या आएंगे 7 की power 3 इसमें ना तो 2 है ना 5 है terminating होने के लिए denominator में 2 और 5 दोनों होने जरूरी है तो ये कैसा हो जाएगा non-terminating but repeating 6th part है 23 upon 2 की power 3 5 की power 2 वह दो factor अल्रेडी बना के दे रखे हैं तो कैसा expansion हो जाएगा terminating divide करके इसको हम दिखाएंगे 4th part है 15 upon 1600 1600 की factor बनाओगे तो क्या बनेगा 5 की power 2 और 2 की power 6 काटना चाहते हो तो काट लेना नहीं काटोगे तो भी बन रहे हैं factor ठीक है divide करके कितना आ जाएगा 0.00937